नमस्कार, मैं योगेश आप सभी का Study Alert के डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म पे आभार, अभिनंदन, स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में CET 12th level और ग्रेजुएशन लेवल के रिजल्ट को लेकर चर्चा करने वाले हैं। आप सभी को पता है CET 12th level का एग्जाम आपका फरवरी में हुआ था और ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम आपका जनवरी में हुआ था। उसका जो रिजल्ट है वो अभी तक नहीं आए हैं, ठीक है। अभी तक आपका रिजल्ट है वो नहीं आया है और लाखों विद्यार्थी कई दिनों से इंतजार कर रहे हैं। तो आज हम इस वीडियो में यही चर्चा करने वाले हैं कि आपका जो रिजल्ट है वो कब तक आएगा, कितने दिन का इंतजार हमें और करना पड़ेगा, ठीक है। जो आपका CET 12th level और ग्रेजुएशन लेवल दोनों का जो रिजल्ट है उसको लेकर चर्चा करेंगे। तो वीडियो को कंप्लीट देखना और रिजल्ट को लेकर जो अधीनस्थ बोर्ड है, ठीक है, आपका जो CET का एग्जाम कंडक्ट करवाया कर्मचारी चयन बोर्ड, उनके जो चेयरमैन है हरिप्रसाद जी शर्मा और बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष उपेंद्र जी यादव है, उन्होंने रिजल्ट को लेकर क्या बात बोली है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखना। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको CET से संबंधित जो भी न्यूज़ होगी वो आपको सबसे पहले प्रोवाइड करवाई जाएगी। वो आपका CET का रिजल्ट आएगा 12th level का और ग्रेजुएशन लेवल का, तो आपको सबसे पहले बताया जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जैसे आपकी एग्जाम की CET की तैयारी करवाई गई थी वैसे वैसे अपडेट भी आपको यहाँ पे चैनल पे मिलती रहेगी। तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखो, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपका जो CET 12th level और ग्रेजुएशन लेवल का जो रिजल्ट है वो अलग अलग आएगा, ठीक है। अलग अलग आपका रिजल्ट आएगा। जैसे आपकी अलग अलग एग्जाम हुई वैसे आपका अलग अलग रिजल्ट आएगा। सबसे पहले आपकी ग्रेजुएशन लेवल की एग्जाम हुई जनवरी के अंदर, तो आपका जो रिजल्ट है वो सबसे पहले CET graduation level का आएगा, ठीक है। CET graduation level के रिजल्ट को लेकर जो आपके अधीनस्थ बोर्ड है, ठीक है, उनके जो चेयरमैन है, ठीक है, हरिप्रसाद जी शर्मा, उन्होंने भी यही बात बोली कि जो CET graduation level का जो रिजल्ट है वो अप्रैल के अंदर जारी कर दिया जाएगा। और बेरोजगार महासंघ के अध्यक्ष उपेंद्र जी यादव ने भी यही बात बोली कि ये जो रिजल्ट है ये आपका अप्रैल के अंदर जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो पूरे पूरे चांस है कि आपका CET जो ग्रेजुएशन लेवल का जो रिजल्ट है वो अप्रैल के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं कि CET 12th level का जो आपका रिजल्ट है वो कब तक आ सकता है, ठीक है। CET 12th level का देखो, CET 12th level का जो आपका एग्जाम है वो भी आपको पता है 10-15 दिन बाद में हुआ था ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम के, तो आपका जो रिजल्ट है वो भी आपका यहाँ पे कहीं ना कहीं 10-15 दिन बाद में ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें अप्रैल के, ठीक है, यहाँ पे अगर हम बात करें 24-25 अप्रैल या फिर अप्रैल के अंदर यहाँ पे अगर आपका जो ग्रेजुएशन लेवल का रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाता है, तो आपका जो CET 12th level का जो रिजल्ट है वो निश्चित तौर पर आपका मई के अंदर जारी कर दिया जाएगा। यानी आप मान के चलो यहाँ पे ज़्यादा चांस आपके लग रहे हैं 5 से 15 मई के मध्य मध्य, ठीक है। 5 से 15 मई के मध्य आपका जो 12th level का जो रिजल्ट है वो भी जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने बता दिया कि आपका जो रिजल्ट है वो कब तक आएगा और पहले किसका आएगा और बाद में किसका आएगा। और रिजल्ट को लेकर कर्मचारी चयन बोर्ड के चेयरमैन हरिप्रसाद जी शर्मा उन्होंने क्या बात बोली और यहाँ पे उपेंद्र जी यादव ने क्या बात बोली वो भी मैंने आपको बता दी है। और 12th level का कब आएगा, ग्रेजुएशन लेवल का कब आएगा वो भी मैंने बता दिया है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि जो आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है, उसमें किस हिसाब से आपको रैंक दिखाई जाएगी या फिर आपको यह बताया जाएगा कि आप पास हो या फिर फेल हो, वो किस हिसाब से रिजल्ट आएगा वो भी हम बात करने वाले हैं। और आपकी जो आगे की जो प्रक्रिया वो किस हिसाब से रहेगी, कितनी गुना विद्यार्थियों को पास किया जाएगा। देखो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, कट ऑफ का वीडियो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो है वो प्रोवाइड करवा दूंगा, उसमें डिटेल से कट ऑफ बताऊंगा। लेकिन फिलहाल के लिए मैं आपको यही बता देना चाहता हूँ कि 15 गुना विद्यार्थियों को पास किया जाएगा, ठीक है। जैसे आप मान लेते हैं, हम मान लेते हैं कि एक भर्ती है, ठीक है, कोई भी, जैसे एलडीसी की भर्ती है वो 5000 पदों पर हो रही है, तो इसमें 15 गुना विद्यार्थियों को पास किया जाएगा, यानी 75,000 विद्यार्थियों को पास किया जाएगा, ठीक है। तो ये किस हिसाब से प्रक्रिया होगी, या तो रैंक के हिसाब से रिजल्ट निकाला जाएगा या फिर फेल पास के, यानी 75,000 विद्यार्थियों को पास किया जाएगा और बाकी को फेल कर दिया जाएगा, वो प्रक्रिया रखेंगे, वो अभी कुछ भी पता नहीं है। लेकिन आपकी जो आगे है ना, जैसे भी कोई भर्ती आएगी, जैसे एलडीसी की 5000 पोस्ट पे आएगी तो इनको तो 15 गुना विद्यार्थियों को ही एलडीसी के अंदर पास करना है, ठीक है। तो वो बात होने वाली है। लेकिन फिलहाल के लिए यही बात है कि अप्रैल के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा और मई के अंदर आपका 12th level का रिजल्ट आ जाएगा। और आगे की जो पूरी प्रोसेस है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि आपकी किस हिसाब से कट ऑफ रहेगी, किस हिसाब से पास किया जाएगा, वो सारी डिटेल्स मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। बस आप चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब अत्यावश्यक कर लेना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें सारी डिटेल्स मिल जाए, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, बने रहिए चैनल के साथ। धन्यवाद, thank you.